Semi final में 10 विकेट से गंदी हार किन किन खिलाड़ियों को हो जाना चाहिए बाहर?
सबको बाहर करो, एक एक करके बाहर करो।
तो सबसे पहला नाम KL Rahul, छोटे मैच के बड़े खिलाड़ी और बड़े मैच में तो दिखाई नहीं देता भाई, ये बन जाता है बिल्कुल अनाड़ी।
नहीं भाई, दिख रहे थे, बड़े अच्छे तरीके से आउट होके गए थे। वो चाहते तो मतलब ऐसे गेम बना के थोड़ा अच्छा खेल के आउट हो सकते थे, लेकिन उनको नहीं जरूरत लगी, वो चले गए पहले।
पाकिस्तान के खिलाफ पहला मैच था, बहुत बड़ा मैच, चार रन बनाए। नेदरलैंड्स के खिलाफ नौ रन बनाए।
अरे बहुत ज्यादा नहीं है।
साउथ अफ्रीका के खिलाफ फिर नौ रन बनाए। बांग्लादेश और जिम्बाब्वे के खिलाफ 50 और इक्यावन रन आए और जैसी सेमीफाइनल में इंग्लैंड के अगेंस्ट मैच आया पाँच रन बनाकर। तो KL Rahul की उपलब्धि ये रही कि इस पूरे tournament में डक पर आउट नहीं हुए।
KL Rahul जिस तरीके से खेल रहे थे और जिस तरीके से उनको टीम बैक कर रही थी, बार बार सुन के हमें यही लग रहा था कि यार मतलब कब किस डिलीवरी की आप बात करो कि नहीं, जिस दिन डिलीवर करेंगे उस दिन बहुत बढ़िया डिलीवर करेंगे।
हाँ।
ये तो ऐसे बंदे हैं कि अकेले अपनी नॉक से पूरा मैच पलट दें।
भाई ये आईपीएल नहीं है, आईपीएल में वो बहुत बढ़िया खेलते हैं, हमें पता है। और अब अगले साल जब दोबारा से आईपीएल होगा, हो सकता है ऑरेंज कैप ये अपनी जेब से निकाल के फिर जेब सिर पे लगा ले, क्योंकि वो तो इनके पास रहती है। पर ये कौन सी परफॉर्मेंस है जिसमें जब भी बड़ा मैच होता है आप पहला ओवर तो मेडन निकाल देते हो, क्योंकि आप इतना डर कर खेलते हो।
ये टेम्पलेट है, ये टेम्पलेट है भैया, टेम्पलेट ये बोलते हैं कि हमें तो वो करना है, क्या नाम है, तेज तेज खेलना है, फियरलेस ब्रांड ऑफ क्रिकेट और अटैकिंग अग्रेसिव, जितने नाम निकलते हैं डिक्शनरी में से सारे के सारे निकाल के रख देते हैं।
ये नहीं, और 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 अभिषेक ये
और उसके बाद इन्होंने टेम्पलेट ये बना रखा है कि पहले ओवर के अंदर तो डर डर के खेलेंगे। और वो जो मैं तो खुद कहता हूं, मैंने वीडियो बनाया था नासिर हुसैन साहब का, वो कह रहे हैं डर डर के खेलते हैं, मैं मान नहीं रहा था।
हाँ हाँ हाँ।
अब लग रहा है देख के कि भाई सच में डर रहे थे क्या।
यार डर डर फियरलेस ब्रांड ऑफ क्रिकेट खेलते हैं वो, बाइलेटरल वो बाइलेटरल सीरीज के लिए इंडिया आओ, अपनी अपनी विकेट पर खिलाओ, तो वहाँ पर ये पहले ओवर में मतलब ये भरकर उनमें रन मार देंगे, कहेंगे हम फियरलेस क्रिकेट।
पहला ओवर मेडन निकाल दो पहला,
जैसे ही बड़ा tournament होता है, आईसीसी tournament होता है, कोई बड़े मैचेस होते हैं, ना Rohit Sharma ढंग से वहाँ पर खेल रहे हैं, ना KL Rahul खेल रहे हैं।
और ये इसलिए, और ये जो ओपनिंग की बात हम कर रहे हैं भैया, अगर हम ऐसे नहीं कह रहे, मतलब यार आप हर मैच में देखो जाके, पहले पावर प्ले के अंदर जहाँ बाकी सारी टीम्स कैपिटलाइज करने की कोशिश कर रही होती थी, विकेट गिर जाती थी, नहीं रन बनते थे, कोशिश तो Semi Final मैं कह रहा हूं कि ओवरऑल अगर आप पूरे tournament को उठा के ये क्रिटिसाइज अगर आप करते हो कि नहीं इंडियन टीम का सिर्फ खराब नहीं था, बाकी टीमों का भी खराब था, तो भैया वो कोशिश तो कर रहे थे।
इतनी घटिया ओपनिंग। हाँ यार इंग्लैंड ने पावर प्ले में सेमीफाइनल खत्म कर दिया यार।
यहां पहले, यहां टेम्पलेट के नाम पे पहले ओवर के अंदर आप मेडन निकाल रहे थे, आप सी ऑफ कर रहे थे कि बॉलर आएगा अपनी जो है वो पहला मेडन लेके जाएगा, एक दो रन ले लेंगे हद से हद। और उनका अचीवमेंट ये होता था बैट्समैन का इस सब के बीच में कि भैया हम भी शुक्र बनाते थे, एक ओवर चला गया विकेट नहीं गई।
नहीं, बिल्कुल सही बात कह रहे हो, क्योंकि राहुल और Rohit Sharma की जो ओपनिंग जोड़ी है, ऐसा लग रहा था जैसे दो तेम्बा बवूमा खेल रहे हैं यार हमारी टीम में।
यार तेम्बा बवुमा की बात नहीं है, बात यहाँ पे यह है कि जब ये बोल रहे थे ना कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में आके भी कि विराट हमारे जो है रिजर्व ओपनर है, आप वो रिजर्व ओपनर नहीं थे, वो असल में ओपन कर रहे थे, क्योंकि पहली विकेट जिस तरीके से गिर जाती थी ना, विराट कोहली आके वहाँ पे पहले नहीं तो दूसरे ओवर के अंदर शुरू कर जाते थे, और बाद में आखिर तक यार एक ही बंदे ने क्या ठीक रहा अपने सिर पे ले रखा है कि भैया मैं आखिर तक लेके जाऊँगा आपको, गेम बनाऊँगा।
हाँ, और वर्ल्ड कप में, वर्ल्ड कप के छह मैच
वो बंदा जो आउट ऑफ फॉर्म होके एक तरीके से वापसी कर रहा है, वो बंदा टीम की ज़िम्मेदारी ले रहा है, अपनी क्लास दिखा रहा है, वो बंदा इतनी बार टीम इंडिया को बचा के लेके गया, आज के मैच में भी सेमीफाइनल के अंदर भी 50 बना के गया जहाँ कोई नहीं चल रहा था। hardik pandya बाद में आके चले हैं, विराट कोहली यार अपने को बचा के लेके जा रहा है, आपका कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी है क्या नहीं है?
पूरे वर्ल्ड कप में से सूर्य कुमार यादव और विराट कोहली को निकाल दीजिए, इंडिया का ये सबसे डिजास्ट्रस वर्ल्ड कप कैंपेन रहा। यहाँ पर Rohit Sharma आपके कप्तान, पांच बार आईपीएल जिताया। क्या करना है मुझे उन आईपीएल ट्रॉफी का यार? आईसीसी की ट्रॉफी जिताओ ना, देश के लिए जब खेल रहे हो वो वाले वो वाले मैचेस जिताओ ना, वहां पर आप टूर्नामेंट जिताओ ना। आपको विराट कोहली को कप्तानी से हटाया गया, Rohit Sharma को लाया गया। Rohit Sharma क्या बहुत यंग कैप्टन है? Rohit Sharma क्या मतलब बहुत फिट कैप्टन है? Rohit Sharma को लाया गया क्योंकि एक मिडास टच आएगा, एक नया शायद हमने देखा जब तक विराट कोहली की कप्तानी में टी ट्वेंटी फॉर्मेट ढंग से टीम इंडिया नहीं खेल पा रही थी। जब Rohit Sharma की कप्तानी आई, बोला गया कि नहीं जी चेंजेस होंगे, बड़े स्वीपिंग चेंजेस होंगे, राहुल द्रविड़ इतने सारे चेंजेस लेकर आएंगे।
ना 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 ना,
क्या चेंज किया यार?
नहीं नहीं नहीं,
पूरे साल एक आप टीम खिलाते हो, पूरे साल इन्होंने यार इन्होंने इन्होंने विकेट कीपर के लिए वहां पर इन्होंने दिनेश कार्तिक को खिलाया क्योंकि वो आपके आपके finisher, designated finisher.
designated finisher
Semifinal आया, आपने वो फिनिशर हटा दिया वहां से। मतलब आपको खुद कुछ नहीं समझ में आ रहा। और मेरा मानना यह है कि अब क्योंकि दो साल के बाद अब T20 World Cup होगा, आप अभी से आप बात करें, Rohit Sharma और KL Rahul दोनों को विश्राम दे दें। आप कहें कि भैया आप एक चौंतीस साल के हो, एक तीस साल के हो, भले ही जैसे भी हो, आप ना नहीं आप आप भाई मतलब जब तक ये खेलते रहेंगे भाई मतलब समझ में नहीं आ रहा, क्योंकि इन्होंने कुछ चेंज तो लेकर आना नहीं है टीम में।
पैंतीस। यार देखो Rohit Sharma के लिए बार बार एक ये चीज बोलते हैं कि Rohit Sharma जो है कैप्टन बहुत बढ़िया है, तो कैप्टनसी में वो ले जाते हैं गेम को लेके, और वो अग्रेसिव कैप्टन है, वो ऐसे हैं वो वैसे हैं।
हाँ, वो गेम को डीप लेकर जाते हैं मुंबई इंडियंस के लिए। क्या करूं मैं?
भाई साहब वो अब ये वो डीप नहीं लेके जाते। खैर कहने का ये मतलब है कि Rohit Sharma की अगर आप बैटिंग स्टार्ट्स भी देखने लगेंगे तो बिल्कुल भी प्रॉमिसिंग नहीं है। वर्ल्ड कप के अकेले इनिंग्स की बात करूं तो इतने घटिया स्टार्ट्स हैं कि तेम्बो, तेम्बा बवूमा भी उनके आगे सुपरस्टार बैट्समैन लगेंगे।
हाँ बिल्कुल यार, आप तेम्बा बवुमा की बात कर रहे हो, मेरे पास मेरे पास जो स्टेट है वो सुन लो पहले।
छह मैच, एक मिनट, हाँ
रविचंद्रन अश्विन का ज्यादा अच्छा एवरेज है इस पूरे वर्ल्ड कप में Rohit Sharma से।
एवरेज क्या रन, रन आप देखोगे रन भी शायद ज्यादा निकलेंगे
नहीं, रन तो ज्यादा नहीं है क्योंकि उन्होंने कम से कम Rohit Sharma ने टोटल मिलाकर, हाँ ये बात तो है,
यार, विनिंग कॉज में तो निकले उस बंदे के रन। जब जब टिकने की बात थी तब तो मतलब कम से कम बंदा टिका हुआ था, चाहे कहीं भी अपना बल्ला अड़ा के चौका मार के छक्का मार के। आप
स्ट्राइक रेट भी अश्विन का ज्यादा है Rohit Sharma से। मतलब आप ये ये एग्रेसिव ब्रांड ऑफ क्रिकेट के एम्बेसडर तो देख लो आप।
नहीं देख लेते हैं एक बारी कि यहाँ पे भैया किस तरीके से Rohit Sharma के जो हैं स्टैट्स इतने बेहतरीन दे रखे हैं।
हम्म
बांग्लादेश दो रन, इंग्लैंड सत्ताईस रन, नेदरलैंड्स तिरपन रन, पाकिस्तान चार रन, साउथ अफ्रीका पंद्रह, जिम्बाब्वे पंद्रह।
हम्म। हाँ क्यों? मतलब यार जब जब बड़े मैचेस आ रहे हैं और Rohit Sharma के साथ, Rohit Sharma का एक क्रिटिसिज्म है कि आईसीसी ट्रॉफीज के जब भी नॉकआउट मैचेस होते हैं तो Rohit Sharma नहीं चलते, और इस यहाँ पर नॉकआउट में तो चले ही नहीं। आगे भी अगर हमने इस पूरे वर्ल्ड कप में देखा तो 2019 में जो Rohit Sharma ने आग लगाई थी आईसीसी वर्ल्ड कप में, उसके बाद से Rohit Sharma बिल्कुल मतलब बिल्कुल ठंडी परफॉर्मेंस चल रही है। KL Rahul की परफॉर्मेंस के बारे में बात कर ली, अब मैं एक बारे में बात करना चाहता हूं एक बॉलर के, भुवनेश्वर कुमार।
हम्म।
भुवनेश्वर कुमार इस वर्ल्ड कप से पहले भी थोड़ा सा ऐसा लग रहा था कि आउट ऑफ फॉर्म है, ज्यादा अच्छा मतलब परफॉर्म नहीं कर रहे थे। तब माना जा रहा था कि नहीं, ऑस्ट्रेलिया की पिचेस पर यह बॉलर चलेगा।
नहीं, तब माना जा रहा था जब बाद में जस्टिफिकेशन भी दी गई थी, वो यही कहा गया था कि दुबई की पिचेस थी, आप एशिया कप से जज कर रहे हो, बाकी पूरे साल अच्छा खेल रहा था, वहां पे बॉलर्स के लिए उतना फेवरेबल नहीं था, टॉस हार रहे थे।
हाँ, दुबई की पिच, हाँ बिल्कुल। और जैसी और जैसी हेल्पिंग विकेट्स मिलेंगी वहां पर यह बंदा ना कहर ढा देगा। हमारे पास Team India के पास मैं बताना चाहता हूं, बैटिंग में तो जो प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम है ही। बैटिंग की पता है प्रॉब्लम क्या है?
नहीं, just to be just to be a little fair, कहर नहीं ढाया, लेकिन डिसेंट परफॉर्मेंस थी।
हाँ हाँ
हाँ, डेथ ओवर्स में आके वो उतने इफेक्टिव नहीं रहते थे।
यार छह मैचों में चार विकेट लिए हैं यार, छह में छह।
इकोनॉमिकल इकोनॉमिकल
यार इकोनॉमी का क्या करूं? आ, मुझे एक बात बताओ, अगर सारे के सारे लोग, हाँ है बिल्कुल बेस्ट इकोनॉमी है, साढ़े बारह के रन रन से आज पिटवाए हैं, दो ओवर में पच्चीस रन जरूर दिए हैं, किसी ने कोई विकेट नहीं लिया तो वहां पे इकोनॉमी थोड़ी सी और खराब हो गई है।
बेस्ट इकोनॉमी है इंडियन इंडियन बॉलर्स में इस टाइम पे, बेस्ट इकोनॉमी है। आज का मैच तो नो डाउट, आज का मैच में नहीं अच्छी बॉलिंग वो थी
लेकिन जब जब एडिलेड जैसी पिच पर जब आप बांग्लादेश के अगेंस्ट खेले तब आपने तीन ओवर में सत्ताईस रन दिए, जैसी ही थोड़ी सी बैटिंग फ्रेंडली विकेट निकली आप बिल्कुल जीरो हो गए। तो भुवनेश्वर कुमार की भी
यार। ये batting friendly batting friendly wicket का खाली इंग्लैंड के लिए थी, अपने लिए नहीं थी।
नहीं, बिल्कुल भाई, अगर इतना डर के खेलोगे वो तो भला हो hardik pandya का कि ये इतने रन बना भी गए भाई।
हमें लग रहा था मैच से पहले, हमें मैच मैच में पहले जो शुरू होने से पहले ये पता चल रहा था कि भैया 157 जो है वो यहाँ पे एवरेज स्कोर है, लेकिन ये जो पिच है इस बार जो इस मैच में खेली जानी थी वो एक हाई स्कोरर गेम की तरफ इशारा कर रही थी। इंडिया जब वहां पे बैटिंग कर रही थी तब लग रहा था कि यार वही है, ये 160 वाली पिच है और हम तो एक अबव पार स्कोर पे बैठे हैं।
यार
लेकिन जैसे इंग्लैंड वहां पे खेलने आती है कि ये ये 200 ये 200 पार की पिच थी।
पहले ओवर में ही बता दिया उन्होंने कि कौन सा पार है, ये इस पार है भाई मैच।
और अब ये मत कहना कि यार 20 ओवर में इतनी पिच चेंज हो गई, ऑस्ट्रेलिया की है वो, यहाँ पे मतलब बिल्कुल ही सब कॉन्टिनेंट पिच नहीं है जो कि कम रोल हुई हो, जो कि जिस पे तैयारी ना करी गई हो, जिस पे घास ना हो, जो कि होल्ड ना करे। भैया ये 20 ओवर के अंदर पिच नहीं पलटती है इतनी ज्यादा।
तो भाई हमने भुवनेश्वर कुमार की बात कर ली और मैं भुवनेश्वर कुमार से मेरी नाराजगी ये है कि जब आपके पास अगर जसप्रीत बुमराह जैसा बॉलर नहीं है जो कि आपका leader of pace attack bowler नहीं है, तो अब भुवनेश्वर कुमार की लिमिटेशंस बिल्कुल साफ है।
hmm
मुझे लगता है कि जब इंग्लैंड में मैच हुआ करें, यूरोप में मैच हुआ करें, तो आप भुवनेश्वर कुमार को ले जाइए, क्योंकि आपकी इंडियन पिचेस पर वो इतने इफेक्टिव नहीं दिख रहे, ऑस्ट्रेलियन की पिचेस पे इतने इफेक्टिव नहीं दिख रहे।
हम्म हम्म
और अगर आपको आगे का क्रिकेट देखना है तो वैसे ही फिटनेस के मामले में टेस्ट क्रिकेट से ये लगभग अपना नाम पीछे खींच चुके हैं। आप सिर्फ ओडीआई और टी ट्वेंटी की तरफ आप देख रहे हैं, तो मुझे लगता है अब आपको उन बॉलर्स को नर्चर करना चाहिए, नर्चर करना चाहिए जो कम से कम आपको एक एग्रेसिव, आप वहां पर एग्रेसिव माइंडसेट लेकर आए। Team India की बैटिंग के बारे में मुझे एक बात यह कहनी है कि Team India की बैटिंग के जो रिजर्व्स हैं, जो डेप्थ है, वो बहुत अच्छा है।
हम्म।
Team India का बैटिंग का टेम्पलेट शायद खराब है, लेकिन बॉलिंग में Team India के
यार वो टेम्पलेट इसीलिए खराब हो रहा है क्योंकि एक बंदा अगर बहुत ही ज्यादा डिफेंसिव होके खेल रहा है क्योंकि उसकी फॉर्म ठीक नहीं है, आप कैसे एक्सपेक्ट करते हो कि वो आते ही आपको मार के मारना शुरू कर दे या खेलना शुरू कर दे?
यार सारे ही डिफेंसिव है ना। आप बॉलर्स में अगर भुवनेश्वर कुमार भी डिफेंसिव हैं, रविचंद्रन अश्विन ने पूरे tournament में छह विकेट लिए हैं, आदिल राशिद और क्या रविचंद्रन अश्विन को मैं कंपेयर कर सकता हूं, एडम जैम्पा और क्या रविचंद्रन अश्विन को मैं कंपेयर कर सकता हूं, जिस तरीके से उन्होंने बॉलिंग करी है। और ये ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के स्पिनर बता रहा हूं यार मैं, मैं
ये तो फिर आपके पास अब ये तो वो बात होगी कि अश्विन आपके पास एक लौते एक ऐसे स्पिनर थे जिसपे आप थोड़ा बहुत भरोसा कर पा रहे थे और इस वजह से भी कि वो बैटिंग एबिलिटी भी है, वरना अदरवाइज आपके पास कोई ऐसा स्पिनर, ऐसा धारदार स्पिनर कोई नहीं था जिसके ऊपर आप बैंक कर सको।
पर अगर सारे पर,
अक्षर पटेल यहां पर जैसे ही आए वैसे उनके जो बॉल थे, जो पहले जो लग रहा था कि बहुत ही तेज तर्रार बॉलिंग कर रहे हैं, वो यहां पे आके ऐसा लगा कि उनकी बॉलिंग स्टाइल, उनकी उनका बॉलिंग स्टाइल यहां पर नहीं चल रहा था, उनका उनका बॉलिंग स्टाइल जो है यहाँ पे क्लिक नहीं हुआ, मैं तो ये भी कहूंगा।
अक्षर पटेल की बॉलिंग बिल्कुल एक्सपोज हो गई, बिल्कुल कंप्लीटली एक्सपोज हो गए अक्षर पटेल ऑस्ट्रेलियन पिचेस पर। बिल्कुल
और साथ में अगर आपके पास कोई ऑप्शन था तो वो था युजवेंद्र चहल।
हाँ,
मुझे कहीं कहीं ना कहीं पहले लग रहा था कि शायद उनको लेके आना चाहिए था, शायद एक लेग स्पिनर अक्सर होता है कि रन खाता है लेकिन विकेटें निकाल के देता है, बट let's face it कि वो फॉर्म में नहीं है और उनके रिप्लेसमेंट अगर लेके आते हैं।
वो भी फॉर्म में नहीं है। और अगर चहल को लेकर आना था तो आपको एक प्लान के साथ उनको लेकर आना था ना, ऐसा तो नहीं हो सकता था कि आपने लीग मैचेस में उन्हें खिलाना आपने जरूरी नहीं समझा और Semi Final में आपने उनको पैराशूट से ड्रॉप कर दिया।
हम्म चहल के साथ तो चहल के साथ तो फिर वही हुआ है कि पिछले tournament में जब पिछली बार T20 World Cup हुआ था तब आप लेके नहीं गए, इस बार लेके गए, खाली पाली पिलवाया और आपने कोई काम नहीं करवाया।
तो हाँ, आपने मैच नहीं खिलाया। तो भाई मतलब कम से कम इस पूरे लाइनअप में हम सिर्फ तीन ही प्लेयर्स, तीन या चार प्लेयर्स ऐसे आइडेंटिफाई करवाए जिन्होंने India की नाक बचा कर रखी। पहला विराट कोहली, मतलब विराट कोहली इतना चैंपियन खिलाड़ी है, इसकी जितनी तारीफ की जाए उतनी कम।
विराट कोहली
जिस हिसाब से डिप ऑफ फॉर्म थी, पिछले दो तीन साल से कोई सेंचुरी नहीं आई थी, लोग बात कर रहे थे कि नहीं नहीं ये शायद टी ट्वेंटी के क्या री इन्वेंट किया है यार, लगातार फिफ्टीज, अगर
लगातार फिफ्टीज बनाए हैं। पाकिस्तान के साथ जितना क्लोज गेम था India का, अगर विराट कोहली के बदले कोई और होता वो नहीं निकाल के लेके जा पाता, ये फैक्ट है।
वो वो नहीं निकल रहा था, वो ये फैक्ट है।
किसी बंदे का और बल्ला मतलब चल ही नहीं रहा था, बल्ले पे बॉल नहीं चिपक रही थी। साथ में hardik pandya जो पार्टनरशिप बना रहे थे, hardik pandya भी रन अप बॉल खेल के गए हैं वहां पे, 40 रन जो बनाए थे उन्होंने वहां पे।
और hardik pandya के बारे में भी मुझे एक बात ये कहनी है कि hardik pandya भी बहुत वल्नरेबल हैं, बार बार उनका शरीर टूट जाता है, बहुत मतलब पीठ में भी उनके बड़ी चोट है, पर उसके बावजूद भी, हाँ,
अब ये तो अब ये तो एनसीसी देखे, ये तो टीम मैनेजमेंट देखे कि किस तरीके से अपने प्लेयर्स को बचा के रखना है।
पर उसके बावजूद भी hardik pandya ने एज एन ऑलराउंडर अच्छी परफॉर्मेंस दी है इस पूरे वर्ल्ड कप में।
हाँ एब्सोल्युटली।
वो बैट्समैन वो बैटिंग से बिल्कुल नहीं चले थे सेमीफाइनल तक। सेमीफाइनल में उन्होंने इज्जत बचाने वाला पूरा काम किया, एक अच्छी फिफ्टी
मतलब जहाँ सूर्य कुमार यादव, हम ये कह रहे थे कि सूर्य कुमार यादव और विराट कोहली जो है इन्हीं दोनों के ऊपर डिपेंड कर रही है Team India. आज सूर्य कुमार यादव नहीं चले तो साथ में आके मतलब hardik pandya ने वो कमी पूरी कर दी।
पूरी करी।
लेकिन वही बात है ना कि जब आप सेमीफाइनल खेल रहे हो, स्टेक्स आर हाई, वहां पे आप सिर्फ दो प्लेयर्स चल जाएंगे इस भरोसे आप नहीं गेम जीत सकते हो। और कसम से कह रहा हूं मैं, ये कसम खा सकता हूं किसी की भी, अगर आज के गेम में आप 15 ओवर तक हार के आप लास्ट मोमेंट पे जैसे तैसे करके जीत जाते, बाई चांस उनका फॉलो विकेट शुरू हो जाता, कुछ भी शुरू हो जाता, ऐसे में मैं खुद ही कह देता कि भैया ये परफॉर्मेंस के बाद ये टीम अगर फाइनल में पहुंच भी गई तो ये जीतने लायक तो नहीं है।
हम्म ये जीतने लायक बिल्कुल टीम नहीं थी, ये बिल्कुल फिसड्डी टीम थी जिस तरीके से इन्होंने और फिसड्डी परफॉर्मेंस दी है जिस तरीके से ये Team India ने ये परफॉर्म किया है, क्योंकि विराट कोहली, सूर्य कुमार यादव, आपके जो hardik pandya और थोड़े से थोड़े से लेवल पर मैं अर्शदीप सिंह भी कहूंगा कि अर्शदीप सिंह भी एक फ्यूचरिस्टिक आप एक बॉलर आप समझ सकते हो, आप उन पे लगातार मेहनत करते रहिए, थोड़ा सा अगर पेस और आ जाता है, अच्छी स्विंग आ जाती है, क्योंकि जिस तरीके से अर्शदीप ने अपने आप को इतनी कम उम्र में निखार कर वो लेकर आए, मुझे लगता है कि पूरे पंद्रह प्लेयर्स में सिर्फ ये चार प्लेयर हैं।
ऑप्शन है, प्रेशर अब्जॉर्ब करा यार उस बंदे ने। एशिया कप में कितना ट्रोल किया गया था उस इंसान को, लेकिन वो निकल के आया, India के लिए लीडिंग विकेट टेकर बने और भैया हर तरीके से उसने ये बता दिया कि मैं यहाँ पे लंबी रेस का घोड़ा हूं, मैं यहाँ पे अभी से ही जाके आउट नहीं होने वाला हूं, मैं प्रेशर अब्जॉर्ब कर सकता हूं।
बिल्कुल बिल्कुल उन्होंने
हर गेम के साथ उस बंदे की बॉलिंग में इंप्रूवमेंट दिख रही थी। तो मतलब कोई तो बंदा है जो मेहनत करना चाहता है अपने ऊपर। कहीं ना कहीं मैं यहाँ पे थोड़ा क्रेडिट अश्विन को भी देना चाहूंगा कि भले वो फ्यूचरिस्टिक ऑप्शन नहीं है, लेकिन इस हिसाब से जिस जिस रोल के लिए Team India उनको लेकर गई थी वो रोल कहीं ना कहीं उन्होंने अच्छे से निभाया है, चाहे वो बॉलिंग वेरिएशंस हो।
हम्म वहां पर पर हम फ्यूचर की बात कर रहे हैं अभिषेक, तो फ्यूचर के लिए मुझे लगता है कि अश्विन का टी ट्वेंटी का करियर यहां पर मुझे लगता है कि अब अश्विन से आगे Team India को सोचना पड़ेगा ही पड़ेगा, क्योंकि अगर आपको अब एग्रेसिव स्पिनिंग ऑप्शन चाहिए, पूरा का पूरी आप दुनिया देख लीजिए, जो भी अच्छे देश हैं जिन्होंने टी ट्वेंटी फॉर्मेट को क्रैक किया है, उनके पास जो स्पिनर्स हैं, खासतौर पर जो लेग स्पिनर्स हैं, वो बड़े एग्रेसिव लेग स्पिनर्स हैं।
हम्म हम्म करेक्ट करेक्ट।
और अगर हमारे पास चहल उस तरीके की एग्रेसिव लेग स्पिन नहीं दे पा रहे तो कहीं ना कहीं आपको कहीं और से वो ढूंढना पड़ेगा।
नहीं, मेरे मेरे ख्याल से चहल अग्रेसिव लेग स्पिनर है, इट्स जस्ट दैट कि उनका एक सर्टेन फेज आया जहां पे फॉर्म ठीक नहीं चल रही है, पूरे साल के साथ नहीं।
मैं कह रहा हूं अगर चहल की फॉर्म ठीक नहीं है तो आप डिफेंसिव स्पिनर पर नहीं जा सकते, आपको कोई और तलाशना पड़ेगा, टीम India को आगे तो बढ़ना पड़ेगा।
वही मेरा पॉइंट है, वही वही मेरा पॉइंट है कि फिलहाल आप चहल को राइट ऑफ नहीं कर सकते हो, इट्स जस्ट दैट उनको थोड़ा टाइम चाहिए होगा।
हम्म
Team India इतनी डेस्परेट थी कि उनके पास ऐसा लग रहा था जैसे लैक ऑफ ऑप्शंस है, तो वो इतनी डेस्परेट थी कि उन्होंने कहा भाई जैसे तैसे तू बस चल ले साथ में, कि अगर जरूरत पड़ी तो बस खिला लेंगे तेरे को।
बिल्कुल चल ले साथ में। तो वो जो जो Team India की जो लैक ऑफ प्रिपरेशन थी, और ये लैक ऑफ प्रिपरेशन इस वजह से नहीं थी क्योंकि समय कम था, लैक ऑफ प्रिपरेशन इसलिए थी क्योंकि शायद माइंडसेट गलत था।
और वो माइंडसेट चेंज करने की, अब ये दो वर्ल्ड कप लगातार 2021 2022 दो साल में दो वर्ल्ड कप इतनी शर्मनाक हारे हैं, मुझे लगता है कि अब ये टेम्पलेट चेंज करने की बिल्कुल कंप्लीटली जरूरत है।
अब आप ये देखो, आप ये देखो, एक छोटा मेरे ख्याल टेम्पलेट से ज्यादा मैं यहाँ पे एक छोटा सा पॉइंट और रखना चाहूंगा कि इस वक्त पाकिस्तान फाइनल में है, इंडिया फाइनल में नहीं है।
हम्म। हाँ।
पाकिस्तान कांग्रेचुलेशंस, बहुत अच्छा क्रिकेट खेले आप सेमीफाइनल में, सारी ट्रोलिंग वगैरह सारा साइड हटा के।
हम्म।
लेकिन मैं एक बात कहना चाहूंगा, पाकिस्तान जिस वक्त इंडिया अपने घर पे बुला के ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका के साथ डोमेस्टिक सीरीज कर रही थी, ये हमने तब भी वीडियो बनाया था कि भाई अभी इस टाइम में डोमेस्टिक सीरीज करने का क्या मतलब है।
जी। बिल्कुल बिल्कुल। क्या मतलब है? हम्म।
उस टाइम पे पाकिस्तान जाके मतलब पहले उन्होंने इंग्लैंड के साथ अपनी एक सीरीज कंप्लीट करी और उसके बाद पहुंचे सीधे न्यूजीलैंड, वहां खेली ट्राई सीरीज, वहां पे आपको पिचेस मिली और वहां पे वो जीत के भी गए वो सीरीज को।
बिल्कुल। हम्म।
ऑब्वियसली एक उनके पास उस चीज का एक्सपीरियंस ज्यादा मिल गया था। भले ही अब बार बार ये कहा जा रहा था कि इंडिया जो है देखिए बाकी टीमों से पहले ऑस्ट्रेलिया पहुंची, अट्ठारह दिन मिले एक्लेमेटाइज करने के लिए, तो क्या करें उस एक्लेमेटाइजेशन का आप क्या करें?
हाँ। नहीं, और मैं और, और आप पाकिस्तान की बात कर रहे हो, आप पाकिस्तान की बात कर रहे हो, पाकिस्तान के ऊपर आप आप थोड़ा सा आप अच्छी बातें कर रहे हो, थोड़ी सी अच्छी बातें मैं भी कर देता हूं, क्योंकि जो चीज बढ़िया चीज है उसको एक्नॉलेज करना बहुत जरूरी है।
मैच प्रैक्टिस तो नहीं मिली ना उस तरह की कंडीशंस में, ठीक है।
पाकिस्तान की टीम ने जो पहले मैच में जो टीम खेली थी और ये जो सेमीफाइनल में टीम टीम खेली है, ये दोनों टीमों में बहुत अंतर है।
हम्म। हम्म।
पाकिस्तान ने आइडेंटिफाई किया, मिड टूर्नामेंट ही उन्होंने आइडेंटिफाई किया कि बाबर और रिजवान अगर आपके एग्रेसिव ऑप्शन नहीं है तो आपको किसी ऐसे प्लेयर को अंदर डालने की जरूरत है जो फियरलेस क्रिकेट खेल सके।
कि चांस देना चाहिए। हम्म। करेक्ट।
हैरिस आए, हैरिस आए, लगातार उन्होंने जिस तरीके की क्रिकेट खेली, शाहीन अफरीदी, हाँ वो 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 बहुत जरूरी है।
मोहम्मद हारिस, वो कैमियोज थे लेकिन वो वो जरूरी है। वो टी ट्वेंटी फॉर्मेट ही ऐसा है कि यहां पे आपको मतलब 50 बॉल पे 50 नहीं चाहिए भैया, यहां पे आपको 15 बॉल पे 30 रन भी अगर आप मार रहे हो वो इक्विवेलेंट है।
नवाज, शादाब, मैं वही मैं कह रहा हूं, नवाज हो, शादाब हो, ये सारे के सारे साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट ये, जो ये मैच जीते पाकिस्तान, वो मैच शुरुआत में ऐसा लगा था कि बिल्कुल ही पाकिस्तान टीम धाराशाही हो गई है।
हम्म।
वहां से इन्होंने जिस तरीके से मैच जीता वो फियरलेस क्रिकेट है, और ऐसी फियरलेस क्रिकेट हमारे पास वो यंगस्टर्स हैं जो कि खेल सकते हैं।
खींच के लेके आए।
मेरा कहना यह है कि उन यंगस्टर्स को आपने पिछले एक डेढ़ साल में बार बार टेस्ट भी किया, लेकिन उसके बावजूद भी ये जो ये भरोसा नहीं किया आपने उनको।
हम्म। भरोसा नहीं।
आपने उनको थोड़े से मौके दिए, आपने संजू सैमसन को थोड़े से मौके दे दिए, ईशान किशन को थोड़े से मौके दे दिए, पर आपने उनको कभी भी अनलीश होने का आपने उनको मौका नहीं दिया।
ईशान किशन
आपने ऋषभ पंत को एज एन ओपनर ट्राई किया, उसने जो दो तीन उसको जो मौके मिले उसने उसमें ढंग का ठीक परफॉर्मेंस करी।
अच्छा करा।
आप यार ऋषभ पंत को नंबर छह पर भेज रहे हो ये सोच करके मिडिल ओवर्स में वो आएगा।
यार Rishabh Pant
टी ट्वेंटी में मिडिल ओवर कौन से होते हैं नंबर छह के लिए, मुझे ये तो बताओ थोड़ा सा।
Rishabh Pant brand of cricket वही है वो जो सहवाग वाली होती थी। आपको अगर ओपनिंग पे ऐसे एक एक्सप्लोसिव बैट्समैन है वहीं पे ऊपर भेजना है, अगर वो बंदा वहां पे 10-15 बॉल टिकता है तो कम से कम KL Rahul वाली इनिंग्स नहीं खेलेगा कि कि 10 बॉलों के अंदर 5 रन।
लेकिन कैसे खिलाते ना, KL Rahul या Rohit Sharma की जोड़ी को तोड़ना पड़ता, और वो तो नहीं जी, हम तो नहीं तोड़ सकते, हम तो इतने कंजर्वेटिव प्लेयर हैं क्योंकि हम तो अपने दिन पर मैच जिताएंगे।
जब भी जब
अबे वो दिन कौन सा आएगा भाई?
भाई बात यह है कि जब भी इनसे पूछा जाता है ना, एक तो ना इन लोग की आपसे, अब मैं समझता हूं कि आपको वो आपके आंसर्स भी ना वो पीआर ट्रेंड वाले होते हैं, आपको ट्रेनिंग मिलती होगी इन चीजों की भी कि भैया मीडिया क्या है, कैसे जवाब देने हैं।
आधे तो जर्नलिस्ट पीआर वाले क्वेश्चंस पूछ रहे हैं यार, आधा तो जर्नलिज्म पीआर हो गया यहाँ पर।
वो चीज अलग है, वो चीज अलग है।
हाँ
क्या है, अब मैं ये कहना चाह रहा हूं कि अगर आप पूछ लेते हो कि भैया KL Rahul से कि भैया इसको इसको आना चाहिए यहाँ पे ओपन करने, उसको ओपन करने आना चाहिए, वो कहता तो मैं क्या करूं, बैठ जाऊं?
हाँ। हाँ मतलब आज आज की तारीख में हाँ।
भाई बैठ जाओ, बैठ जाओ, पहली फुर्सत में बैठ जाओ। Rohit Sharma से पूछो भाई अगर जब विराट कोहली की फॉर्म अच्छी नहीं चल रही थी तब उनसे एक क्वेश्चन कर लो, क्रॉस क्वेश्चन, एक क्वेश्चन मतलब ऐसा ना पूछ लो जहां पे आपको थोड़ा सा जवाब देना पड़ जाए, थोड़ा दिमाग पे जोर देना पड़ जाए, जहां पे आपके कंफर्ट लेवल का क्वेश्चन ना हो, जो आपके पीआर को सपोर्ट ना कर दे, एक ऐसा सवाल कर लो तो विराट के लिए मतलब उल्टे जवाब देने लग जाएंगे।
हाँ हाँ। बिल्कुल। हाँ।
विराट से पूछ लो रोहित के लिए तो वो उल्टे जवाब देने लग जाएंगे।
तो वो
भैया ऐसी पीआर ट्रेनिंग अगर करोगे तो ट्रांसपेरेंसी कहां है?
और अगर ऐसी ही अगर आपको जवाब देने हैं और इसी सोच के साथ उतरना है तो तो मुझे लगता है कि जो अगला वर्ल्ड कप है उसमें भी
राहुल द्रविड़ साहब से पूछ लो, वो कहते हैं KL Rahul is a fantastic player, अपने दिन पे अपने दिन पे वो गेम जिता देगा, सब कुछ कर देगा।
रा, राहुल
KL Rahul ऐसा, KL Rahul वैसा। KL Rahul भाई क्यों इतना प्यार है जब वो बंदा अभी फिट नहीं था, जो बंदा अभी अपनी इंजरी से रिकवर करके आ नहीं पा रहा था।
हाँ।
भाई तुम इंडिया के वर्ल्ड कप मैचेस के अंदर उस बंदे को ट्राई कर रहे हो कि शायद फॉर्म में आ जाएगा। इससे ज्यादा घटिया, इससे ज्यादा बर्बाद सोच नहीं हो सकती मेरे हिसाब से।
और KL Rahul मतलब KL Rahul पर ज्यादा जोर इसलिए दे रहे हैं क्योंकि बीच में भी हम लगातार वीडियोस लेकर आते रहे।
Rohit Sharma के ऊपर भी उतना ही जोर देने की जरूरत है। यहां पे जितने फॉर्मर क्रिकेटर्स भी है ना, कुछ जो बड़े बहुत बड़े बड़े एक्सपर्ट्स हैं, मैं अब यहां पे नाम ना लेते हुए कहीं उन, कहीं उनके फैन क्लब या उनके और लोग जो है हमारे सर पे ना बैठ जाए आके।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ। हाँ। बिल्कुल। नहीं पर यार पर वो क्वेश्चंस पूछने जरूरी हैं यार।
यार वो लोग जस्टिफाई करते हैं यार, कहते हैं Rohit Sharma अभी अभी भी 28 बॉल पे 28 बॉल पे 27 रन बनाए हैं, पूरे इतना टाइम खा गए, इतने बॉल खा गए, और उसके बाद वो कह रहे हैं देखिए उनकी इनिंग्स से बहुत सपोर्ट मिल गया, बहुत अच्छी इनिंग्स थी।
अभी लेकर आऊं यार, अभी मुंबई इंडियंस के लिए भी अगर जितना जिस तरीके से जिस तरीके से Rohit Sharma पिछले दो तीन साल में खेल रहे हैं ना, अगर वो भी मैं यहां पर स्टेट लेकर आ जाऊं तो भी कोई भी बंदा, कोई भी जना जस्टिफाई नहीं कर सकता कि जिस तरीके से Rohit Sharma टी ट्वेंटीज में वो फुली आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं, लेकिन हमें लगा था उनको हम ड्रॉप, क्योंकि वो कैप्टन है।
उनको ड्रॉप नहीं कर सकते क्योंकि वो कैप्टन है।
विराट कोहली को हमने कैप्टनसी से हटा दिया क्योंकि विराट कोहली ना ढंग से मोटिवेट नहीं कर पा रहे। KL Rahul पता नहीं क्यों टीम में है, KL Rahul इंजर्ड होते हैं, KL Rahul को टीम में लाया जाता है, तुरंत कप्तान बना दिया जाता है।
एक
मुझे तो समझ में नहीं आता, ठीक है ना।
शिखर धवन कह रहा है भाई मेरे को लेके गए हो कैप्टन बना के, भाई थोड़ी इतनी इज्जत तो रख लो।
हाँ, उनको तुरंत कप्तान बना दिया जाता है। यहां पर अब न्यूजीलैंड के अगेंस्ट सीरीज है, उसमें KL Rahul नहीं है। मुझे एक बात बताइए, क्या KL Rahul इस वजह से नहीं है क्योंकि उनको ड्रॉप कर दिया गया है?
सीनियर खिलाड़ी है, हाँ, सीनियर सीनियर खिलाड़ी है ना, उनको तो बिठा दिया ना।
नहीं, सूर्य कुमार यादव पिछले चार महीने से लगातार खेल रहे हैं। सूर्य कुमार यादव उस सीरीज में है, KL Rahul उस सीरीज में नहीं है, Rohit Sharma उस सीरीज में नहीं है, विराट कोहली उस सीरीज में नहीं है।
अरे सर आप बताइए ना, कैप्टन और वाइस कैप्टन रेस्ट नहीं लेंगे, इतनी मेहनत करके आए हैं।
मैं ये कह रहा हूं, पर KL Rahul को किस बात का रेस्ट दिया जा रहा है? जो बंदा इतना आउट ऑफ फॉर्म है उसको या तो कहो कि हमने उसे, और यार ये यहां पर सिलेक्टर्स के बारे में भी बात करनी होगी।
वाइस कैप्टन है वो, वाइस कैप्टन है वो।
चेतन शर्मा जी ने इस जो सिलेक्शन कमेटी के जो अध्यक्ष हैं, एक चीज पते पर नहीं आई है, मतलब सिलेक्टर्स से भी जवाबदेही होनी चाहिए। मुझे तो समझ में नहीं आ रहा कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस से इतनी चिढ़ क्यों मच गई है कि सिलेक्टर्स भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी खत्म कर दी है। राहुल द्रविड़ और इनकी तो मजबूरी है कि इनको प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठना पड़ता है, इनसे कोई जर्नलिस्ट ढंग का सवाल पूछने को तैयार। लोग आज के मैच में इतना बर्बाद खेली इंडिया, चार मैच, चार।
आप बट, आप बटलर के बारे में क्या कहना चाहेंगे?
आप बटलर के बारे में, अबे बटलर के बारे में तो अच्छा ही बोलूँगा ना यार मैं तो। अगर वहाँ पर होते आप, अगर ये तो पूछ कर दिखाते कि भाई
भाई बटलर ने भूत बना दिया, तुम क्या मतलब क्या जवाब एक्सपेक्ट कर रहे हो? तो Alex Hales ने तुम्हारे भूत बना दिया, तुम्हारे शॉर्ट कर दिए बिल्कुल ही मतलब।
Alex Hales यार पूरे वर्ल्ड कप में वो जेसन रॉय को चोट लगी है, इस वजह से Alex Hales यहाँ पर था, उसने भूत बना दिया। आपके पास इस तरीके के प्लेयर होने चाहिए और Team India के पास हैं, मौका नहीं देंगे क्योंकि मौका तो हम अपने पुराने चावलों को ही देंगे, क्योंकि एक दिन आएगा जिस दिन वो अपने बलबूते मैच जिताएगा, चाहे वो जिम्बाब्वे से हो या नमीबिया से हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। रिकॉर्ड बुक्स में उठाऊँगा, ओ वाह क्या प्लेयर है, कितना सुंदर लग रहा है ये मैच खेलते हुए और कितना बढ़िया तरीके से फ्लिक मार। क्या करूँ भाई, सभी लोग आड़े टेढ़े धोनी नहीं, और धोनी दे, धोनी ने कभी धोनी के शॉट्स को देखकर कभी आपको लगा कि यार इस शॉट की तो एनएफटी बनाकर अपने पास रख लेनी चाहिए?
अभी वो ऐसे कर लेंगे, मैं नहीं सुन रहा।
भाई इफेक्टिव रन्स चाहिए हमें, सुंदरता का क्या करना है। अगर KL Rahul बहुत सुंदर तरीके से एक फ्लिक लगाते हैं छह मैचों में एक बार जिम्बाब्वे के अगेंस्ट, तो मैं क्या करूँ उसका?
आप उसका छह बार रिप्ले देखें, छह अलग अलग एंगल से, छह कैमरा एंगल से अलग अलग रिप्ले देखें आप, और कुछ ना करें।
छह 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 कैमरा एंगल से अलग अलग। इतनी बर्बाद परफॉर्मेंस Team India की, इतनी बर्बाद परफॉर्मेंस, और मुझे समझ में नहीं आ रहा कि इसके बावजूद भी टीम मैनेजमेंट उठेगी, जागेगी या ये कहेगी कि कोई बात नहीं, मतलब देखिए हम पूरे साल तो अच्छा खेलते हैं, बायलेटरल में हम देखें कि हमने पेटीएम ट्रॉफीज कितनी सारी जीत ली हैं, तो तो इतनी सारी पेटीएम ट्रॉफीज हो रही हैं कि उनके अगेंस्ट रखकर हमें हाँ कैशबैक पॉइंट्स हम बना लेंगे उनके अगेंस्ट रखकर।
बहुत सारी, मास्टर कार्ड, पेटीएम, फोन पे,
मतलब यार इतना मतलब समझ में नहीं आता ये बायलेटरल ट्रॉफीज मत खेलने जाओ यार। मतलब अगर इस तरीके की प्रिपरेशन अगर आपको करनी है और इसी तरीके के जवाब देने हैं, और यहाँ पर मुझे लगता है कि कोच राहुल द्रविड़ और कप्तान Rohit Sharma से बहुत सारे सवाल पूछे जाने चाहिए और एक ओवरहॉल होना चाहिए अगर Team India को कम से कम टी ट्वेंटी क्रिकेट में आगे बढ़ना है, क्योंकि जिस टेम्पलेट के साथ Team India बैठी हुई है वो इतना आउटडेटेड है, इतने साल पहले एक्सपायर हो गया है कि अब उसमें दोबारा से जान फूकी नहीं जा सकती।
दो ओवर में पाँच रन और एक विकेट या एक भी विकेट नहीं, यही है टेम्पलेट, यही है हार की सबसे बड़ी वजह।
हाँ, पावर प्ले के छह ओवर में 36 रन हमने बनाए हैं, बहुत बढ़िया, हमने बहुत बढ़िया तरीके से खेला है।
आप आप एसेंशियली लेके चलो, जब आप ट्वेंटी ट्वेंटी खेलने उतरते हो, वहाँ पे खेलने जाते हो, तो आप एसेंशियली सत्रह ओवर ही खेल रहे हो।
मतलब
सत्रह ओवर में फिर 170 180 मैक्सिमम बन सकता था और वही हो रहा है।
पर खैर आप बताइए कि आप क्या ये जो Team India के ऊपर जो गुस्सा है वो जायज है क्या? आप ये भी कह सकते हो कि अभी तक तो Team India को बहुत प्रेज कर रहे थे। भाई मेरे पास ये पॉलिटिकल पार्टी नहीं है कि इसको इसको वोट दिया इस बार, अगले बार इसको दे दूँ। एक ही Team India है, मेरे देश के लिए खेलती है, उसको सपोर्ट करना मेरा हक है और मेरे पास इकलौता वही ऑप्शन है, उसको क्रिटिसाइज करना भी उतना ही बड़ा हक है, इसलिए जो चीज गलत है उसके बारे में क्रिटिसाइज कर रहे हैं, ये हमारा मानना है।
उसको क्रिटिसाइज करना भी उतना ही बड़ा हक है।
आपका क्या मानना है? क्या आपको लगता है कि स्वीपिंग चेंजेस होनी चाहिए? कौन कौन से खिलाड़ी हैं जिनको अब आप लगता है कि Team India को रेस्पेक्टफुली हाथ जोड़कर कहना चाहिए कि thank you so much for your services? Dinesh Karthik को कहना चाहिए कि आप बहुत बढ़िया खेले, यहीं तक था आपका सफर। रविचंद्रन अश्विन, कौन कौन से वो खिलाड़ी हैं आप ये कमेंट सेक्शन में लिखकर बता सकते हो, और आप ये भी बता सकते हो कि Team India को अब आगे किस तरीके की क्रिकेट खेलनी चाहिए, ये भी आप कमेंट सेक्शन में लिखकर बता सकते हो। मेरा नाम है चयन रस्तोगी और आप देख रहे हैं Uncut.
मैं हूं अभिषेक मनचंदा, Uncut.